शब्दकोश के अनुसार क्रम में लिखे। ऐसे प्रश्नों को यदि आप परंपरागत तरीके से लगाने बैठेंगे कि सबसे पहले नंबर पे कौन आएगा, दूसरे नंबर पे, फिर तीसरे नंबर पे, फिर चौथे नंबर पे, फिर पांचवें नंबर पे, तो आपका समय परीक्षा हॉल में ज्यादा लग जाएगा। यदि आपको समय चुराने की, समय बचाने की कला सीखनी है तो आपको क्या करना होगा, तो ज्यादातर में इसमें होता है कि पहला अक्षर तो कॉमन ही होता है, तो सब में पहला अक्षर एफ है, यानी कि कोई नहीं जीता, इसमें पहले आने वाला अक्षर ही सबसे पहले लिखा जाता है। तो अब इसमें सबका दूसरा अक्षर देखेंगे तो इसका दूसरा अक्षर आई है, इसका दूसरा अक्षर आर है, इसका दूसरा अक्षर आई है, इसका दूसरा अक्षर ए है और इसका दूसरा अक्षर एल है। तो जो ही आपको ए दिखाई दे दिया तो आपको ये दिमाग में आ जाना चाहिए कि ए सबसे पहले आने वाला अक्षर है और ए केवल चार में है तो चार ही सबसे पहले लिखा जाएगा। यदि ए किसी और भी शब्द में लिखा होता तो हम समझ जाते कि इन दोनों में से ही कोई पहला और दूसरा आएगा, लेकिन ए सिर्फ सिर्फ चार में है, इसलिए हमें पता चल गया चार एक नंबर पे आएगा। तो चार किसमें किसमें है शुरुआत में, तो बी में है और सी में है, यानी हमारा आंसर बी होगा चाहे सी होगा, ए नहीं हो सकता, डी नहीं हो सकता। अब जो बचे हुए विकल्प है इसमें दूसरे नंबर पे आई है, इसमें दूसरे नंबर पे आर है, इसमें दूसरे नंबर पे आई है, इसमें दूसरे नंबर पे एल है। तो हमें अब दूसरा ढूंढने की हमेशा कोशिश नहीं करना, क्योंकि हमें पता है कि इसमें आई है, इसमें आई है, तो पहला और तीसरा में से कोई दूसरा होगा, कोई तीसरा होगा। लेकिन हमें यह कंफर्म पता चल रहा है कि आर सबसे लास्ट में आने वाला अक्षर है, जिस प्रकार ए शुरू में आने वाला अक्षर था उसी तरह से इनमें आर सबसे लास्ट में आने वाला अक्षर है, यानी कि दो जो है सबसे लास्ट में आने वाला शब्द है, यानी कि दो लास्ट में किसमें है, तो सी में है, बी में नहीं है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है सी। इसको हम लोग नाम देते हैं शुरुवंत विधि। शुरुवंत विधि का मतलब यह है, शुरुवंत ट्रिक का मतलब सबसे शुरू में कौन आया गया और सबसे लास्ट में कौन आएगा ये भी पता कर लेंगे तो आपको आंसर साधारणतः मिल जाते हैं और आपका समय बच जाता है।